आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bihar BPSC की का ऑनलाइन फॉर्म आपका स्टार्ट हो गया है 28 नौ 2024 से 18 अक्टूबर 2024 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है बीपीएससी ऑनलाइन का, जहां से आपको आवेदन करना है। आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है click here for one time registration means OTR का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने जो ओटीआर पेज है ये ओपन हो जाएगा और आपको सबसे पहले कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी है, जिसमें आप यहाँ पर एंटर करेंगे आपका नाम। तो फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम, आपका नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद आपको आपके नाम को यहाँ पर वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है डेट ऑफ बर्थ का। तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको दोबारा से इसे यहाँ पर कंफर्म करना होगा। तो जो भी जानकारी आप यहाँ पर फिल करेंगे वो आपको दो दो बार एंटर कर यहाँ पर वेरीफाई करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके यहाँ पर फादर नेम का है और उसके बाद आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो आपके हस्बैंड नेम का है। ये केवल मैरिड जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए है। अगर ये आपका ऑप्शन एप्लीकेबल है तो आप एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद आपको देना होगा आपका मदर नेम। मदर नेम देने के बाद मैरिटल स्टेटस ऑप्शन है, आप मैरिड हैं अनमैरिड हैं वो जानकारी आप देंगे। जेंडर क्या है वो आपको देना है। इसके बाद आपको अपना आधार कार्ड नंबर देना है। आधार कार्ड नंबर देने का फायदा क्या है कि फीस में आपको दो सौ रुपये की छूट जो है वो मिल जाएगी। और अगर फ्रेंड्स आप यहाँ पर पैन कार्ड के माध्यम से या कोई ड्राइविंग लाइसेंस के माध्यम से करते हैं तो आपको एडिशनल फीस दो सौ रुपये आपको यहाँ पर चार्ज की जाएगी। तो अगर आप यहाँ पर दो सौ रुपये एक्स्ट्रा देना चाहते हैं, अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो उस कंडीशन में फ्रेंड्स आप पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस नंबर दे सकते हैं। पर अगर आप यहाँ पर दो सौ रुपये अगर आप यहाँ बचना चाहते हैं दो सौ रुपये से, तो आधार कार्ड से आप यहाँ पर अपना अकाउंट लिंक करें। इसके बाद फ्रेंड्स जो भी आप यहाँ पर आईडी दे रहे हैं, जैसे आधार कार्ड है तो आधार कार्ड की जो पीडीएफ है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। इसके बाद सिटीजन ऑफ इंडिया आप है या नहीं है वो जानकारी आपको देनी है। बिहार के अगर आप निवासी हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। पर आपको यहाँ पर कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, मतलब आप यहाँ पर जनरल से ही काउंट किए जाएंगे, क्योंकि अदर स्टेट कैंडिडेट को यहाँ पर कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता। इसके बाद फ्रेंड्स अगर मान लीजिए आप बिहार के निवासी हैं और आप यहाँ पर यस करते हैं कि आप बिहार के निवासी हैं, तो आपका जो मूल निवास प्रमाण पत्र है, परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट पीआरसी, उसका सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट, कब ये इशू हुआ है और आपको परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपकी कास्ट कैटेगरी का। तो सबसे पहले पूछा गया है कि आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं नहीं करते हैं। अगर आप नहीं करते हैं मतलब जनरल कैंडिडेट है तो आप यहाँ पर नो ही रहने दें, ये ऑप्शन आपके डिसेबल होंगे, आप जनरल से अप्लाई कर पाएंगे। पर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे। अब आपके पास ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस की जानकारी आपको देनी है। सबसे पहले कास्ट का नाम सेलेक्ट कीजिए, सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट और सर्टिफिकेट किसने ये इशू किया है और सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। ऐसे ही आपका S C, S T, EBC या बीसी, आपका जो भी सर्टिफिकेट है उनकी जानकारी, स्टेट वाले सर्टिफिकेट की जानकारी वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। तो ये फ्रेंड्स आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे और ये पीडीएफ फॉर्मेट में आपके अपलोड होने वाले हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो फाइल है जो मैंने यहाँ पर अपलोड की है, ये इसका साइज फ्रेंड्स मैंने जो अपलोड किया है वो 125 केबी है। आप 100 केबी से ऊपर जो है फाइल साइज को यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं और जो मैंने अपलोड किया है वो 125 केबी की फाइल यहाँ पर अपलोड की है और आप यहाँ पर आराम से इसे अपलोड कर पाएंगे। इसके बाद नीचे फ्रेंड्स अगर आप ग्रैंड सन या ग्रैंड डॉटर है फ्रीडम फाइटर के तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। पीएच कैंडिडेट है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। और आपका नेचर ऑफ डिसेबिलिटी क्या है, आपका जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नंबर है, इशू डेट है, किस यहाँ से अस्पताल ने इसे जारी किया है और आपका पीएच सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। नहीं है पीएच तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप एक्स सर्विसमैन है यस करते हैं तो आपके एक्स सर्विसमैन का सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट आपको देना है, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। एनसीसी कैडेट है तो यस कर सकते हैं, एनसीसी सर्टिफिकेट आपका जो है जानकारी उसकी प्रोवाइड करनी है, नहीं है तो आप इसमें भी नो करेंगे। बिहार गवर्नमेंट में एम्प्लॉय है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। तो आपका जो भी ऑप्शन है वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल करने वाले हैं। इसके बाद प्रेजेंट एड्रेस है तो पूरा एड्रेस लाइन वन में आप यहाँ एंटर करेंगे, स्टेट कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, पिनकोड क्या है, ये आपको देना है। अब कॉरेस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम एंट्री कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री यहाँ पर करेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके एग्जाम पास का। तो सबसे पहले है टेंथ क्लास। टेंथ क्लास में फ्रेंड्स आपने कौन कौन सी सब्जेक्ट्स यहाँ पर पढ़ी है, आप इस तरह से आपकी सब्जेक्ट्स की यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको सैंपल शो कर रहा हूँ, आपके अकॉर्डिंग जो भी सब्जेक्ट्स आपकी हैं वो आपको देना होगा। सेशन में फ्रेंड्स आपने यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन पास की है वो किस सेशन में पास की है, तो आपकी मार्कशीट पर ये ऑप्शन मिल जाता है, तो आप अपना सेशन यहाँ देंगे। पासिंग ईयर आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद कॉलेज या स्कूल या इंस्टीट्यूशन का नाम आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर बोर्ड का नाम देना है, मार्क्स ऑब्टेन देने हैं और उसके बाद आपको फुल मार्क्स यहाँ पर देने होंगे और आपकी जो परसेंटेज है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। तो ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि आपको देनी है। ऐसे ही टेन प्लस टू में भी आप अपनी सब्जेक्ट्स के नेम दे सकते हैं। यूजी मतलब आपकी जो ग्रेजुएशन की डिग्री है वो आपने किस स्ट्रीम से की है, आपकी सब्जेक्ट्स हैं तो आप अपनी सब्जेक्ट्स की यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। तो आपको फ्रेंड्स इस तरह से आपकी सब्जेक्ट्स की एंट्री यहाँ पर करनी है और उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना जो सेशन है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपको आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना होगा। मतलब आपने यहाँ पर कब से कब तक आपने क्वालिफिकेशन को कंप्लीट किया है वो आप जानकारी देंगे। आपका जो पासिंग ईयर है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो कॉलेज या इंस्टीट्यूट का नाम है, बोर्ड का नाम है, आपकी परसेंटेज है, ये सब जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी। और ये जानकारी जो है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर आपके बोर्ड या यूनिवर्सिटी की वो आपके मार्कशीट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर एंटर करेंगे। तो ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स अपने नंबर्स की एंट्री करने के बाद, परसेंटेज एंटर करने के बाद आपको नीचे वेरिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है। तो आपका पूरा मेल आईडी और आप यहाँ पर एंटर करेंगे, वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ऐसे ही अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे, गेट मोबाइल ओटीपी करेंगे, आपके पास जो ओटीपी आएगी वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। इसके बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से जो सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म है यहाँ से अपने ओटीआर को आप सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए जो ओटीआर है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका जो यूजर नेम एंड पासवर्ड है वो आपको मिल जाएगा। तो अपने यूजर नेम एंड पासवर्ड को डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर अपने पोर्टल पर लॉगिन होते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप अपनी डिटेल्स को यहाँ से व्यू कर सकते हैं और यहाँ पर आपको friends integrated 70 combined competitive exam का ऑप्शन मिल जाएगा, अप्लाई ऑनलाइन का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए। अप्लाई करने के बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो ओटीआर आईडी है वो जनरेट हो जाएगा और ओटीआर आईडी जनरेट होने के बाद अब आपको देखिए जो लिस्ट है अप्लाइड एडवर्टाइजमेंट का वो आपको देखने को मिलता है। आपको यहाँ पर व्यू डैशबोर्ड पर जाना होगा और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपकी फ्रेंड्स जितनी भी जानकारी है वो आपको यहाँ पर शो होगी। इसके बाद आपको यहाँ मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अब आपका देखिए जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर जो ऑप्शन है सीसीई का, तो आप सीसीई के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सीसीई को सेलेक्ट करें। सीडीपीओ के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप सीडीपीओ को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दो नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हुई हैं और अप्लाई करने से पहले जो नोटिफिकेशन है उसको आप ध्यान से जरूर पढ़ लें। आप जितनी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें तो आप अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। आपको नीचे क्वालिफिकेशन के ऑप्शन मिलेंगे तो यहाँ पर सेम सबसे आपने पहले मैट्रिक की जानकारी देनी है। जब आपने ओटीआर में जानकारी फिल की होगी वैसे ही जानकारी अब आपको यहाँ पर देनी है, आपके सब्जेक्ट का नाम। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसी तरह से आपकी जो सब्जेक्ट्स हैं वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका सत्र कौन सा है वो आपको सत्र यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग देना है, आपके इंस्टीट्यूट का आपको यहाँ पर नाम देना है, आपके फ्रेंड्स बोर्ड का नाम देना है। इसके बाद प्राप्तांक आपको देने हैं, कितने नंबर्स आपने गेन किए, कितने में से गेन किए और आपकी परसेंटेज कितनी है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। तो ये बेसिक जानकारी होगी जो कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ये मैट्रिक की जानकारी है। इसके बाद है ग्रेजुएशन डिटेल्स। तो आपकी जो फ्रेंड्स डिग्री है वो डिग्री आपने यहाँ पर किस सब्जेक्ट से की है तो आप यहाँ पर इस तरह से अपनी सब्जेक्ट्स की यहाँ पर जो एंट्री है वो आप कर सकते हैं, जितनी भी सब्जेक्ट्स आपने यहाँ पर पढ़ी हैं। ऐसे ही आपको यहाँ पर आपका जो सेशन है उसकी आपको यहाँ पर एंट्री करनी होगी, कब से कब तक आपने इसको पास किया, पासिंग ईयर क्या है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर यूनिवर्सिटी का नाम जो है वो इंस्टीट्यूट का नाम क्या है वो इंस्टीट्यूट का नाम आपको यहाँ पर देना होगा, आपकी यूनिवर्सिटी का पूरा नाम आपको देना होगा, आपके जो नंबर्स हैं वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करने होंगे और आपकी परसेंटेज आपको देनी होगी।
नीचे आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है तो मैट्रिक सर्टिफिकेट डिटेल, तो मैट्रिक का जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको देना है। जो सर्टिफिकेट आपका है मैट्रिक का, उस पर फ्रेंड्स आपका सर्टिफिकेट नंबर के साथ साथ आपका इशू डेट भी मेंशन होगा, तो इशू डेट भी आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका आता है इशू डेट के बाद ये सर्टिफिकेट अपलोड का है, और जो सर्टिफिकेट आप अपलोड करेंगे वो हंड्रेड केबी से कम साइज का आपका यहाँ पर होना चाहिए, पीडीएफ फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। सर्टिफिकेट की जानकारी, जो इशू डेट है, ये सब आपके सर्टिफिकेट पर देखने को मिल जाएगी। इसके बाद ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट नंबर और इशू डेट क्या है वो आपको देना है और सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे ऑप्शन में अगर आपका कोई भी ऑप्शन एप्लीकेबल है तो आप उसकी जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं, नहीं तो आप ब्लैंक छोड़ेंगे। उम्मीदवार ने जिन जिन स्थानों पर विगत तीन वर्षों में छह माह से अधिक निवास किया है उसका विवरण आपको देना है। मतलब अगर आपका यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपने जगह चेंजेस की है, मान लीजिए आप यहाँ पर किराए पर रहते हैं या फ्रेंड्स किसी भी कारण से आपने छह महीने से अधिक अगर कहीं पर निवास किया है तो उसका विवरण आपने देना है तीन वर्षों में। अगर मान लीजिए आपने कोई भी निवास ऐसा नहीं किया है, आप जहां पर रहते हैं वहीं पर रह रहे हैं, तो प्लेस ऑफ स्टे आप दे सकते हैं, जहां पर आप रह रहे हैं उस जगह का नाम दे सकते हैं, कब से कब तक आप दे रहे हैं, तो आपका जो जन्म हुआ है उस डेट से अब तक की तारीख आप दे सकते हैं और पूरा एड्रेस वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। प्लेस ऑफ स्टे में अपने गाँव का, डिस्ट्रिक्ट का नाम आप यहाँ पर दे सकते हैं और एड्रेस आपको जो भी आपने अपने कॉरस्पॉन्डेंस या प्रेजेंट एड्रेस में लिखा है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। पर अगर आपने छह महीने से अधिक निवास किया है उनका विवरण आपको यहाँ पर देना होगा, अगर आपने जगह चेंज यहाँ पर की है तो। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हाइट देनी है, सेंटीमीटर में, फीट में, इंच में आपकी कितनी हाइट है वो आप जानकारी दे सकते हैं। आपका ऐसा ही चेस्ट की जानकारी आपको यहाँ पर देनी है, अगर ये आपको नहीं पता है तो आप मेजरमेंट करके यहाँ पर उसकी एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर किन्हीं भी दो पर्सन की आपको जानकारी देनी है, वंस ऐसे कैंडिडेट की जानकारी देनी है, ऐसे लोगों की जानकारी देनी है जो कि आपके रिलेशन में ना हो, मतलब आपके संबंधी ना हो और छह महीने से अधिक आपको जानते हो, तो आप अपने पड़ोसियों की जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं, अपने कलीग की जानकारी दे सकते हैं। कोई भी शारीरिक पहचान चिन्ह, मतलब जैसे कोई कट का निशान है, कोई मोल है, कोई बर्न का निशान है जो कि आपके चेहरे पर हो, हाथ पर हो, पैर पर हो, आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। नहीं है मान लीजिए कोई भी ऐसा विजिबल मार्क, तो आप नो मार्क की एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके इस अपलोड इमेजेस का। तो यहाँ पर देखिए आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है। फोटोग्राफ जब आप अपलोड करेंगे वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो है लाइव फोटो कैप्चर करनी है। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो वेब कैमरा है उस कैमरे को फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अलाउ करना होगा। कैमरा जब आपका यहाँ पर अलाउ हो जाएगा तो आपको कैमरा शो करेगा। इसके बाद आपको click here to upload images पर क्लिक करना है, आपकी लाइव फोटो कैप्चर हो जाएगी। और उसके बाद सिग्नेचर आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों ही में आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आप इंग्लिश में साइन करते हैं तो फ्रेंड्स हिंदी में अपना नाम लिखकर अपलोड कर सकते हैं। हिंदी में साइन करते हैं तो आप रनिंग लेटर में, रनिंग जो आपका साइन होता है रनिंग में अपना नाम लिखकर कैपिटल लेटर्स यूज ना कीजिएगा, स्मॉल लेटर्स में अपने सिग्नेचर को आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। साइज आपको यहाँ पर दिया गया है तो इन साइज में आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे और नीचे आने पर यहाँ से इस डाटा को डिक्लेयर करेंगे। डिक्लेयर करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जब अपना फॉर्म आप यहाँ पर सबमिट कर देंगे, इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लिक here for payment का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे पेमेंट करने के लिए। अब आप यहाँ पर जो पेमेंट है वो फ्रेंड्स किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से आप कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर यूपीआई से पेमेंट करना चाहें तो आप यूपीआई आईडी यूज कर सकते हैं या यूपीआई क्यूआर कोड भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं अपने पेमेंट के लिए। तो यहाँ से फ्रेंड्स आपको आपका जो पेमेंट है वो आपको कंप्लीट करना होगा। जब आपका पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा, इसके बाद अपना फाइनल प्रिंट आउट आप डाउनलोड कर अपने पास।